Hello everyone, मैं हूँ किरन शापुरी और ये है आप लोगों के लिए जानवरी 2022 की लाफ टारो रीडिंग तो सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चानल को नहीं सबस्क्राइब किया तो प्लीज लाइक, शेयर और सबस्क्राइब करें इसके साथ-साथ अगर आप डेली टारो रीडिंग में इंट्रेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और दीखिए दूसरी बात इस रीडिंग को आप as guidance ही लें क्योंकि जब भी भी हम कोई reading देखते हैं तो हम इस उमीद के साथ देखते हैं कि भई हमें अच्छा-च्छा सुनने को मिलेगा और दीखिए जिन्दगी सिरफ खुशियां या फिर अच्छी-ची चीज़े नहीं हैं जिन्दगी खटा-मीथा है और दीखिए जब हम जो भी issues हैं इनसे भागते हैं तभी ये issues हमारी life में बढ़ते भी हैं तो यहाँ पर दीखिए मैं आपको यही कहूंगी कि अगर reading में आपको वही सुनने को मिलता है जो आप चाहा रहे हैं अपनी जिन्दगी से तो बहुत अच्छी बात है और अगर आपको कुछ और सुनने को मिलता है तो आप उसको सुनके मायूस ना हो आप उस reading में से guidance लें क्योंकि देखिए मेरा मानना है कि tarot astrology यह जादा guidance के लिए होते हैं तो फिर से देखिए इस reading को आप as prediction ना लें आप यह ना सोचें कि जो मैं आपने कहा यह होगा ही होगा देखिए वो एक possibility है या मैं कह सकती हूँ कि जो आपकी अभी energies हैं उसके basis पे वो एक possible outcome है लेकिन अगर आपको वो नहीं अच्छा लग रहा है तो आप अपने current life की energies में changes लाके future को भी change कर सकते हैं जैसे जब भी भी हम एक जगा से दूसरी जगा पे जाते हैं तो सबसे पहले हम Google Map में देख लेते हैं कि कौन सा रस्ता clear है और जिस रस्ते में traffic होता है हम उसको avoid करते हैं ऐसे ही आप इस reading को Google Map की तरह लें जहां पे भी कुछ issues आपको दिख रहे हैं तो उसको कैसे आप improve कर सकते हैं कैसे आप better कर सकते हैं उस पे आप focus करेंगे तो देखे आप अपनी energies को या फिर अपने future को भी better बना पाएंगे तो इसी के साथ हम January 2022 की reading शुरू करते हैं तो चलिए Scorpios आप लोगों के लिए देखें कि January 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी तो में परस यहां पे तीन सेट आफ कार्द हैं फर्स सेट में हम आपकी energies देखेंगे सेकिंड सेट में आपके partner की energies देखेंगे और थर्स सेट में हम देखेंगे कि फाइनली January मन्त में क्या हो रहा है तो आपसे शुरू करते हैं Scorpios और आपके लिए आपसे सबसे पहला कार्ड है lover in the night temporary और देखें यह जनरल लीडिंग है तो यहां पे temporary का मतलब सब के लिए differ कर सकता है कुछ Scorpios के लिए हो सकता है कि अपने partner के होते हुए भी कहीं आप और लोगों के साथ temporarily involved हो रहे हैं या मैं कहा सकती हूँ कि आप flirting कर रहे हैं आप fun, मजा, मस्ती कर रहे हैं जादा interact कर रहे हैं आप फिर से दिखिए temporary flings में आप अपने आपको involve कर रहे हैं और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आपको ऐसे लग रहा है कि भई जो भी आपके partner है उनके साथ long term तो possible है नहीं permanent तो हो नहीं सकता है तो जो भी temporarily relationship में हो रहा है आप उसको enjoy करें और दिखिए जो भी मन ही मन की energies हो करते हुए discipline तरीके से इस relationship में रहते हुए दिख रहे हैं और दिखिए nine of pentacles का card कहीं independent energies की भी बात करता है तो हो सकता है कि Scorpius कहीं January starting में कुछ time से या फिर January मन्त में आपको ऐसा लगे कि भी आप अपने partner के ओपर mentally, emotionally, physically dependent नहीं होना चाहते हैं और दिखिए कुछ लोगों के लिए ये भी एक reason हो सकता है कि आप और लोगों से interact कर रहे हैं, आप और लोगों से healthy flirting कर रहे हैं आप और लोगों से भी बात कर रहे हैं अपने partner के अलावा तो फिर से दिखिए nine of pentacles का card बहुत एक sophisticated यहां फिर decent energies की बात करता है और कुछ ऐसा ही आपके लिए भी रहता हुआ दिख रहा है अगेन आप independently हर चीज को deal करना चाहा रहे हैं कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप जादर shopping कर रहे हैं कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप अपनी किसी hobby को pursue कर रहे हैं और देखिए जो दो चीजें मेरे mind में आई मैंने कहीं सब के लिए यहां पर different चीजें हो सकती हैं जिसमें आप अपने आपको involve कर रहे हैं एक practical realistic approach रखते हुए दिख रहे हैं कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप अपने career आप अपनी professional life पे जादा focus कर रहे हैं overall देखिए जो भी हो कहीं आप enjoy करते हुए दिख रहे हैं in fact देखिए January मन्थ में जो भी आपके partner की energies हो जो भी इस relationship में हो कहीं आप beyond the point किसी भी चीज़ के साथ effect नहीं हो रहे हैं कहीं आपकी energies बहुत जबर्दस रहती हुए दिख रही हैं यहाँ पे four of wands का card भी कहीं fun, mazah, musti की बात करता है कहीं जादा लोगों से interact करने की बात करता है, जादा लोगों से बात करने की बात करता है कहीं vacation पे जाने की बात करता है फिर से मैं कहूंगी entertainment, enjoyment की बात करता है और कुछ ऐसा ही आप करते हुए भी दिख रहे हैं और दीखे four of wands के नीचे past love का card है तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि past का कोई relationship है past का कोई इंसान है जिनके साथ आप जादा interact कर रहे हैं या पिर जिनके साथ आप जादा fun, मजा, मस्ती कर रहे हैं नहीं तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि भी आप surface level पे बहुत enjoy कर रहे हैं लेकिन मन ही मन past के किसी बात को लेकर past के किसी इंसान को लेकर past के किसी event को लेकर आप बहुत सोच रहे हैं और देखिए end of January के लिए भी यहाँ पे ace of wands and full school के card कहते हैं यह मन ही मन आपको ऐसे लग सकता है कि भाई again आपके partner के साथ जितना भी time energy आपने invest किया वो सब waste गया और कहीं वो worth नहीं है और शायद इसलिए देखिए ace of wands का card एक नई beginning की बात करता है तो यहाँ पे देखिए कुछs copyos के लिए हो सकता है कि current partner के साथ ही आप एक नई beginning करना चाहा रहे हैं लेकिन देखिए जादा मुझे दिख रहा है कि कुछ चीजों को आप cut करके या पिर पुरानी चीजों को किसी level पे end करके एक नई beginning आप अपने लिए चाहा रहे हैं तो देखिए फिर से overall आपकी energies copyos बहुत अच्छी रहते हुए देख रहे हैं और देखिए अब आपके partner की energies देखें तो आपके partner के लिए सबसे पहले cards मझे दिख रहे हैं return and apologies and five of cups reverse तो देखिए return and apologies का card बहुत ही clearly किसी भी गलती किसी भी mistake की बात करता है किसी भी दूरी किसी भी level पे एक distance की बात करता है तो पीछे देखिए अगर आपकी तरफ से इस relationship में एक distance आया या फिर आप से कोई गलती हुई तो आपके partner को लग रहा है कि भई आपको माफी मांगनी चाहिए और इस relationship में वापिस आना चाहिए और अगर आपके partner से कोई गलती हुई है या फिर उनकी तरफ से कोई distance आया तो उस distance को खतम करके अपनी गलती के लिए माफी मांग के वो फिर से इस relationship में वापिस आना चाहते हैं तो देखिए नचल में आपके partner एक reconciliation चाहा रहे है फिर से देखिए अगर उनसे गलती हुई है तो इस चीज का एहसास उन्हे हो रहा है और उसी के लिए ही देखिए आपसे माफी मांगना चाहा रहे हैं या फिर आपसे माफी मांग रहे हैं और देखिए past की जो भी चीजें हैं उनको भुला के कहीं जो भी अच्छी चीजें इस relationship में हैं उन पे focus करना चाहा रहे हैं फिर से चीजों को शुरू करना चाहा रहे हैं और देखिए या पे page of wants का card भी कहीं उनकी तरफ से action initiatives की बात करता है और कहीं चीजों को लेकर over enthusiasm over excitement भी रहने की बात करता है लेकिन देखिए page का card है तो कहीं एक immature energies भी उनके मुझे दिख रहे हैं तो देखिए overall mid january तक देखें तो वो देखिए इस relationship में reconciliation चाहा रहे हैं और इसी के लिए ही action initiatives भी ले रहे हैं और कहीं enthusiasm excitement दिख रहा है लेकिन साथ ही साथ एक immature energies भी रहती हुई दिख रहे हैं और देखिए यहाँ पर Casanova का card कहता है कि वो भी शायद देखिए reconciliation तो चाहा रहे हैं लेकिन permanently इस relationship को अपने mind में नहीं देख पा रहे हैं यहाँ भी रहो सकता है कि बहुत जादा serious चीज़ों को लेकर वो नहीं होना चाहा रहे हैं वो भी कहीं again मैं कहूंगी कि चीज़ों को light ही रखना चाहा रहे हैं और देखिए जो भी mid january तक हो रहा है कहीं end january के लिए the tower rivers and feminine के cards कहते हैं कि आपके partner किसी चीज़ को लेकर बहुत एक suffocation बहुत एक घुटन महसूस करते हुए दिख रहे हैं कोई चीज़ कहना चाहते हैं कोई चीज़ करना चाहते हैं लेकिन नहीं कर रहे हैं अगें देखिए एक passive energies में रहते हुए दिख रहे हैं और यहां पर देखिए सब Scorpios के partner के लिए different चीज़ें हो सकती हैं जिनको लेकर एक घुटन महसूस कर रहे हैं और जिसको लेकर एक action initiatives नहीं ले रहे हैं कुछ के लिए हो सकता है Scorpios के आपके partner बहुत जबरदस्त एक प्यार महबबत महसूस कर रहे हैं लेकिन उसको ही किसी level पर suppress कर रहे हैं खुल के आपको नहीं कह रहे हैं खुल के अपनी feelings, अपनी emotions को नहीं express कर रहे हैं और कुछ Scorpios के partner के लिए हो सकता है Scorpios कि आपके partner बहुत एक गुस्सा, बहुत एक frustration, बहुत एक anger महसूस कर रहे हैं लेकिन again मैं कहूंगी कि इस energy को भी, इस emotion को भी वो suppress कर रहे हैं कहीं अपने गुस्से को आपको जाहिर नहीं होने दे रहे या फिर खुल के गुस्सा नहीं कर रहे हैं खुल के you know frustration again नहीं दिखा रहे हैं अब देखते हैं Scorpios की January मन्त में क्या हो रहा है तो देखें January मन्त के लिए सबसे पहले कार्ड आप लोगों के लिए है Summer and Two of Cups Reverse और देखें जहां एक तरफ Summer का कार्ड affection की बात करता है companionship की बात करता है happiness, joy की बात करता है वहीं दूसरी तरफ Two of Cups Reverse का कार्ड किसी लेविल पे किसी तरीके के distance की बात करता है और देखें ये जनरल रीडिंग है तो ये distance सब के लिए differ कर सकता है कुछ के लिए हो सकता है कि physical लेविल पे आप लोग connected है और कहीं mental emotional एक disconnect महसूस कर रहे है अगें इसके बावजूत कि आप दोनों के ही मन में एक दूसरे के लिए प्यार महबबत है और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि भी mental emotional level पे आप connected है या फिर एक connection महसूस कर रहे हैं लेकिन physical level पे इतनी interactions, इतनी बातचीत आपकी नहीं हो रही है यहां पर physical level पे एक distance आ रहा है और दिखें जो भी हो कहीं mid January के लिए या January मन्त के लिए आप लोग एक दूसरे के किसी level पे ख्वाब भी देखते हुए देख रहे हैं क्योंकि देखें यहां पर dreaming of you और night of cups के cards कहीं similar सी energies की बात करते हैं इन फैक्ट देखें यहां पर भी सब के लिए energies थोड़ी थोड़ी differ कर सकती हैं कुछ लोगों के लिए जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक distance होने के बावजूत भी आप दोनों एक दूसरे के बारे में सोच रहे हैं आप दोनों एक दूसरे के ख्वाब देख रहे हैं और कुछ के लिए हो सकता है कि आप दोनों मिलकर ही future के लिए ख्वाब देख रहे हैं future के लिए एक vision create करना चाहा रहे हैं और देखें end of January के लिए यहां पे devil and rose colored glasses के cards कहते हैं कि एक pressure, एक tension, एक stress इस relationship में रह सकता है और फिर से मैं कहूँगी कि यह general reading है तो इस pressure, इस tension का reason सब के लिए differ कर सकता है कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत जबरदस्त एक physical intimacy आप लोग एक दूसरे के लिए महसूस कर रहे हैं या बिर physical intimacy चाह रहे हैं जिसकी वज़े से एक pressure, एक tension हो रहा है और कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत ज़ादा possessive आप लोग एक दूसरे के लिए हो रहे हैं बहुत ज़ादा obsessive energies हैं और कुछ के लिए हो सकता है कि आप दोनों या फिर आप दोनों में से कोई एक बहुत controlling हो रहे हैं, बहुत dominating हो रहे हैं और दिखिए ये 3-4 चीज़े मेरे mind में आई, मैंने कहा लेकिन devil का card कहीं pressure की बात करता है, tension की बात करता है और कुछ ऐसा ही January end में इस relationship में रहता हुआ दिख रहा है लेकिन दिखिए devil के नीचे rose colored glasses का card कहता है कि जो भी tension, जो भी stress इस relationship में हो रहा है कहीं आप लोग बहुत ही positively इसको deal कर रहे हैं कहीं उन्हों बहुत ही beautifully again मैं कहूंगी कि इसको आप लोग handle करना चाहा रहे हैं या कर रहे हैं तो ये था स्कॉप्योज आप लोगों के लिए January 2022 की love reading और नीचे मुझे comment section में जरूर बताएं कि ये कितना आपके साथ resonate किया और कितना आप connect करें